थाना फापा माउंट चनपत प्रयागराज में एक सूचना प्राप्स हुई थी कि ईश्वर चंद्र ने नशे के हालत में आपसी लेंदेन को लेकर एक वेक्ति की त्रिशूल से हत्या कर दी है इस सूचना पर पतकाल पुलिस ने घटनाइस सरकान इलिक्षन किया इसके पस्चात 302 का मुकदमा लिखा गया है मुकदमा लिखने के बाद बाड़ी को कोस्मोर्टन के लिए रवाना किया गया है अभियोग इश्वर्चन पुलिस की हिरासत में है उसे पोस्ताश कर आश्यक विदिक करवारी की जा रही है